Kanpur से राजू श्रीवास्तव बोल रहे हैं। पहचान तो गए हुई हो।
अरे भैया आपका कौन ना पहचानी बताओ, आपका को धरती बाकी रहेगा जो आपका ना पहचाने मेरे भाई।
तुम्हारे घर में तुम्हारा स्वागत है।
भैया स्वागत तो ठीक है, लेकिन पहले ये बताओ आयो का?
अरे हम अभी भी आए हैं और यहीं बैठे हैं। हाँ टेंशन ना लो, हम बस बाहर के कमरे में बैठे हैं बस।
अच्छा मतलब फ्री माइंड रही। चलो बस ठीक।
Kanpur से निकलकर देश ही नहीं बल्कि दुनिया में अपना हास्य अभिनेता के रूप में एक पहचान बनाने वाले राजू श्रीवास्तव को अटैक पड़ा था, तब से उनकी हालत गंभीर बनी हुई है। उनके मित्र अन्नू अवस्थी जो एक अच्छे कॉमेडियन है, मतलब देश भर में इनका भी नाम है, हम इनसे जानेंगे कि इनके परिवार वालों से बात हुई है कि उनकी अब हालत कैसी है और उनके लिए जो हवन पूजन कर रहे हैं, इनके लिए दुआएं की जा रही हैं, इन सब के बारे में हम इनसे जानेंगे। तो आपके अभी परिवार वालों से बात हुई है तो कैसी अब स्थिति है?
जी। राजू भैया की स्थिति काफ़ी कुछ कंट्रोल में है। दवाओं के साथ साथ दुआ बहुत असर कर रही हैं। किसी आदमी के लिए जब एक आदमी दुआ कर देता है, हम लोग कह नहीं रहा यार मंदिर जा रहे हो हमारे लिए दुआ कर लीनो, वो कौन एक हीरो रहे कहीं दुआओं में याद रखना, और जेके लिए पूरा देश दुआ कर रहा हो तो वही का असर कैसे ना होई। सबसे ज़्यादा हम लोगन की दिक्कत फंस रही है ये जो फर्जी मैसेज वायरल हो रहे हैं, जो श्रद्धांजलियाँ लोग ज़बरदस्ती की दे रहे हैं, उससे राजू भैया का परिवार, बच्चे, हम लोग बहुत परेशान हो जाते हैं। मतलब बात करते हैं दस मिनट बाद किसी का फ़ोन आ जाता है कि यार ऐसा सुना, तो अपने आप में लगता है कि यार हम तो अभी बात करके आए, लाओ एक बार फिर कर लें। तो वो लोग बेचारे वहाँ अस्पताल में वैसे ही परेशान हैं, फिर हम लोगों के फ़ोन के जवाब दिए दिए और परेशान हैं, घबरा रहे हैं। उन लोगों को भी लगता है भाई बिल्कुल खटिया के बगल में तो बैठे नहीं हैं, राजू भैया कहीं हैं, वो नीचे बैठे हैं, इतना बड़ा अस्पताल है। तो बस केवल उस चीज़ पे कंट्रोल हुई जाए। राजू भैया की तबीयत पे कल से आज काफ़ी कुछ कंट्रोल
उनके दुआएं चल रही हैं, हवन सामग्री आप भी कर रहे हैं, तो आप किस प्रकार से उनके लिए दुआएं कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं?
है। Kanpur में श्रद्धा के जो दरबार हैं, जैसे पनकी मंदिर हो गया, या कि भैया आप ही भगवान हो, एक दीप राजू भैया के नाम से जलाओ, हम लोगों ने पनकी मंदिर में हवन किया था।
हमारे चैनल के माध्यम से आप क्या एक अपने अंदाज में राजू भैया जल्दी सही हों?
आ, बस हम इतना निवेदन करना चाहते हैं राजू भैया के जो आ, मिलने वाले हैं, चाहने वाले हैं, और कि राजू भैया के लिए ईश्वर से प्रार्थना करें, राजू भैया जल्दी से जल्दी आएँ। और हम राजू भैया तुमसे भी कह रहे हैं, तुमसे हम रिक्वेस्ट और निवेदन नहीं कर रहे हैं, हम तुमको धमकी दे रहे हैं। तुम जानते हो हम खाली जोकरे नहीं हैं, हम बहुत ज़िद्दी इंसान हैं। तुमको जल्दी से जल्दी लौट के आना पड़ेगा। शिखा भाभी हाउस वाइफ हैं, उनको दुनियादारी नहीं पता। अंतरा बहुत सीधी है, बेटा आयुष्मान बहुत कुछ नहीं जानता है, बहुत कच्ची गृहस्थी है। ये जो तुम अपनी एक्टिंग बाजी दिखा रहे हो ना छः दिन से, हम लोग मान गए दुनिया के सबसे बड़े एक्टर हो, लेकिन अब तुम वापस आ जाओ। अब हम लोगों को डर लग रहा है, अब हम लोग तुम्हारी एक्टिंग का लोहा मान चुके हैं, तुमको आना पड़ेगा। ये हमारी धमकी है, नहीं समझ लो, झेल ना पाइयो। तुमका आए पड़ी, तुम्हारी बहुत ज़रूरत है परिवार का, हम लोगन का, हमारे देश का, इसलिए तुमको हर सूरत में आना पड़ेगा जल्दी से जल्दी।
ये हमारे साथ अन्नू अवस्थी जी मौजूद थे, जो बता रहे थे किस प्रकार से लोगों उनके लिए दुआ कर रहे हैं, हवन किए जा रहे हैं और उन्होंने अपने अंदाज में राजू जी की सलामती के लिए भी दुआएं की हैं और उन्होंने एक अपने अंदाज में बताया भी है कि किस प्रकार से जो अफवाहें फैल रही हैं उन पे भी कंट्रोल लगना चाहिए। अभी उनकी परिवार वालों से भी बात हुई है तो उनकी अब हालत में सुधार देखने को मिल रहा है। मैं अखंड प्रताप सिंह, न्यूज़ एटीन, Kanpur.